Hello friends, welcome to my channel Let's Learn with Richa. Friends, video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे William Shakespeare के Sonnet नंबर 29 की, जिसका टाइटल है When in Disgrace with Fortune and Men's Eyes. लेकिन उससे पहले हम कुछ की फैक्ट्स को जान लेते हैं जिससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, William Shakespeare को बार्ड ऑफ एवन भी कहा जाता है और ये जो है English एलिजाबेथन पोएट, एक्टर और रिनेसांस के प्ले राइट थे। इनका बर्थ 23 अप्रैल 1564 को स्ट्रेटफोर्ड अपान एवन में हुआ था। एवन एक रिवर का नाम है जो कि वारविकशायर में है। वारविकशायर एक कंट्री है लंदन में। उनको जो है वेंसडे के दिन 26 अप्रैल 1564 को होली ट्रिनिटी चर्च स्ट्रेटफोर्ड में बैप्टाइज किया गया। बैप्टाइज फ्रेंड्स एक रिचुअल होता है, क्रिश्चियन रिचुअल होता है जिसमें नामकरण किया जाता है, मीन्स नामकरण संस्कार। स्ट्रेटफोर्ड एक गांव है जो कि वारविकशायर में है, जो कि Forest of Arden, Castle of Warwick और कासल ऑफ किलकोलमैन से तीन साइड से घिरा हुआ है। इनके फादर का नाम जॉन Shakespeare एंड मदर का नाम मैरी आर्डन था। इनकी डेथ 23 अप्रैल 1616 में 52 इयर्स की एज में स्ट्रेटफोर्ड में हुआ और इनको होली ट्रिनिटी चर्च में बरी किया गया। इन्होंने 154 सोनेट्स कंपोज किए, जिनमें 1 टू 126 सोनेट्स अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन को डेडिकेटेड था, जो कि उनके पैट्रन थे। और इन सोनेट्स को, जो कि 1 टू 126 तक के जो सोनेट हैं, उनको फेयर यूज सोनेट कहा जाता है। और 127 से 152 ये डार्क लेडी को एड्रेस किए गए थे। डार्क लेडी मैरी फिटन को कहा जाता है और इन सोनेट्स को डार्क लेडी सोनेट्स कहा जाता है। And sonnet number 153 and 154 traditional हैं, जो कि लिटिल लव गॉड क्यूपिड को डेडिकेटेड हैं और इन्हें ग्रीक सोनेट्स कहा जाता है। ये सारे सोनेट्स 1609 में पोस्थमसली, यानी कि उनकी मृत्यु के बाद कलेक्ट और पब्लिश किए गए। Shakespeare Sonnet नाम से, जिसे थॉमस थॉर्प ने क्वार्टो में पब्लिश करवाया था। Sonnet 29 एक शेक्सपियरियन Sonnet फॉर्म है और इसकी थीम है लव एंड वेल्थ और इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E B E B and G G.
तो चलिए फ्रेंड्स, अब शुरू करते हैं poem. When in disgrace with fortune and men's eyes, I all alone beweep my outcast state. इस पोएम की शुरुआत में William Shakespeare बहुत सैड हैं। वो कहते हैं कि मैं डिसग्रेस हूँ, मीन्स अपमानित हूँ, Fortune यानी वेल्थ से और दुनिया की नज़रों में भी। मीन्स पोएट ये कहना चाहते हैं कि लोगों की नज़रों में उनकी कोई इज्जत नहीं है और वे अनफॉर्चुनेट भी हैं, मीन्स उनके पास कोई धन भी नहीं है, means he is the bad luck guy, और वो बिल्कुल अकेले हैं। बिवीप मीन्स किसी चीज़ पे रोना, वे अकेले रोते हैं। क्यों रोते हैं? वे अपने आउटकास्ट स्टेट पे रोते हैं, मीन्स समाज से अलग उनकी जो स्थिति है उस पे रोते हैं। समाज में उनको सम्मान नहीं मिलता, समाज उसे उन्हें एक्सेप्ट नहीं करता। पोएम की स्टार्टिंग when से हुई है, इसका मतलब वे ऐसी स्थिति में पहले भी रह चुके हैं, ऐसा नहीं है कि ये सब उनके साथ पहली बार हो रहा है। And trouble deaf heaven with my bootless cries and look upon myself and curse my fate. वे आगे कहते हैं कि heaven, heaven in the sense God, क्योंकि हेवन में कौन रहता है? गॉड रहते हैं। जब वे गॉड से भी अपनी दुर्दशा सुनाते हैं, अपनी प्रार्थना करते हैं, तो वह भी उन पर ध्यान नहीं देते हैं, बहरे हो जाते हैं। Shakespeare कहते हैं कि जो उनका रोना है वह बूटलेस है, मीन्स यूजलेस है। आगे William Shakespeare लिखते हैं कि मैं खुद को देखता हूँ, अपने नसीब को देखता हूँ, फेट, फेट मीन्स नसीब होता है, और उसको कोसता हूँ। Wishing me like to one more rich in hope, featured like him, like him with friends possessed, desiring this man's art and that man's scope, with what I most enjoy contented least. Friends, second quatrain में William Shakespeare कुछ चीज़ों की इच्छा करते हैं कि काश भविष्य को लेकर और होपफुल हो जाएं, वे ऑप्टिमिस्टिक हों, मीन्स उम्मीद हमेशा बनाए रखें। वे आगे कहते हैं कि काश उनके पास कोई ऐसा ज़रिया होता या कोई अवसर होता जिससे वे अमीर बन जाएं, धन संपत्ति आ जाए उनके पास, जिससे वे अपनी ज़िंदगी में सेटिस्फाई हो जाएं। With what I most enjoy contented least. वे इस लाइन के माध्यम से कहते हैं कि अब तक जो चीज़ें मैं इंजॉय करता था, जिससे मुझे खुशी मिलती थी, अब उससे भी उन्हें इंजॉयमेंट नहीं मिल पा रही है। वे यहाँ अपनी दुर्दशा को इलेबोरेट कर रहे हैं और यह भी बता रहे हैं कि उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उन्हें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
Yet in these thoughts myself almost despising. आगे Shakespeare कहते हैं कि वे अब खुद सोच रहे हैं कि ये सब मैं क्यों सोच रहा हूँ, मैं इतना निगेटिव क्यों सोच रहा हूँ, ये थॉट्स मुझे खुद घृणित कर रहे हैं। Haply I think on thee, कहते हैं कि मैं खुशी से तुम्हारे बारे में सोचता हूँ। And then my state like to the lark break of day inspiring from sullen earth sings hymns at heaven's gate. यहाँ पर कहानी में आता है ट्विस्ट। Shakespeare जब उस पर्सन के बारे में सोचते हैं जो उनको खुशी देता है तो उनकी स्थिति बदल जाती है, सुधर जाती है। वे कहते हैं कि जैसे मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ, मैं लार्क की तरह फील करता हूँ। लार्क एक पक्षी होता है जो सुबह सुबह चहचहाती है। ये ज़्यादातर इंग्लैंड और आयरलैंड के आसपास पाई जाती है। At break of day arising means जब दिन शुरू होता है भोर के समय, उस समय जैसे लार्क होती है, मैं वैसा ही महसूस करता हूँ जब मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ। From sullen earth sings hymns at heaven's gate. यहाँ पर सलन अर्थ मीन्स धरती को यहाँ दुखों का घर बताया गया है इस Sonnet में, और हेवन जहाँ पर कोई दुख नहीं है, सुखी सुख है। पोएट ये कहता है कि सलन अर्थ मीन्स बहुत ही ख़राब जगह जहाँ पर इंसान दुखी रहता है, वहाँ पर वे ऐसा फील करते हैं जैसे वे हिम्स गा रहे हैं स्वर्ग के दरवाजे पर। मीन्स वे कहते हैं कि जैसे ही मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो sullen earth, sullen earth means होता है बैड टेम्पर्ड लैंड, यानी कि रेगिस्तान टाइप की जगह। तो वे ऐसा लगता है कि सलन अर्थ से स्वर्ग के दरवाजे पर खड़े होकर हिम्स गाते हुए महसूस करते हैं। हिम्स मतलब होता है religious song. For thy sweet love, for thy sweet love remembered such wealth brings. And जब मैं तुम्हारे प्यार प्रेम के बारे में सोचता हूँ, उसी व्यक्ति के प्रेम के बारे में जो उनको बहुत अजीज़ है, William Shakespeare को, तो उनको बहुत ज़्यादा वेल्थ मिलती है। अब यहाँ हम समझते हैं कि इस पोएम में जिस वेल्थ की बात की जा रही है वह कोई धन, रुपया, पैसा या गोल्ड आदि नहीं है। यहाँ पर स्पिरिचुअल वेल्थ की बात हो रही है जो उन्हें मानसिक शांति देती है, संतोष देती है। That then I scorn to change my state with kings. तब मैं स्कॉर्न करता हूँ। स्कॉर्न मीन्स होता है घृणा, मीन्स घृणा करता हूँ इस थॉट से कि राजाओं से मेरी जगह बदल दी जाए।
मीन्स मैं तुम्हारे बारे में सोचते ही इतना खुश हो जाता हूँ कि मैं राजाओं के साथ भी अपनी जगह बदलना नहीं चाहता, क्योंकि मैं ऑलरेडी इतना खुश होऊँगा कि राजा बनने के बाद भी मुझे वो खुशी नहीं मिल पाएगी। ये पोएम बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत रिच थॉट्स लिए हुए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। Thanks for watching.